Hi friends, this is Bibhudatta from sahootechnoguide. आज के ये video में मैं आपको बताने वाला हूँ आप आपका 5.1 चैनल का Home Theater को आपका TV के साथ कैसे कनेक्ट करेंगे और रियल 5.1 चैनल का सराउंडिंग साउंड का मजा कैसे लेंगे। अगर ये video आप हमारे चैनल में पहली बार देख रहे हैं तो नीचे आपको एक subscribe बटन मिलेगा, वहां पे क्लिक करके आप हमारे चैनल को subscribe कर सकते हैं और बाजू में आपको एक बेल आइकन मिलेगा, वहां पे क्लिक करते हैं तो हमारे चैनल का लेटेस्ट अपडेट आपको मिल जाएगा। So friend, let's get started. तो फ्रेंड्स, ये प्रोसेस के लिए मेरे पास एक एंड्रॉइड ओएस का TV है और यहाँ पे एक Home Theater है जो कि सोनी का है 5.1 चैनल का। तो अगर आपको 5.1 चैनल का रियल सराउंडिंग साउंड चाहिए तो आपको एक 5.1 चैनल वाला Home Theater ही लेना पड़ेगा। जैसे कि मार्केट में बहुत सारे स्पीकर सिस्टम आपको मिल जाएंगे जिसमें 5 स्पीकर रहता है, 7 स्पीकर भी रहता है, बट आपको इंक्वायरी करना है कि वो 5.1 चैनल का है या नहीं। अगर वो 2.1 चैनल का होगा और उसमें दो एक्स्ट्रा स्पीकर होगा तो आपको रियल इफेक्ट जो है 5.1 का नहीं मिल पाएगा। तो आप जब भी लेते हैं 5.1 चैनल वाला इंक्वायरी करके लीजिए तो ही आपको बेटर इफेक्ट मिल पाएगा। तो फ्रेंड्स, ये video को हम स्टेप वाइज कवर करेंगे। जैसे कि तीन टाइप का जो TV यूजर्स रहते हैं इंडिया में या TV व्यूअर्स रहते हैं इंडिया में, तो पहला जो रहते हैं वो रहते हैं डीटीएच यूजर। जैसे कि मैक्सिमम अगर हम इंडिया में देखेंगे तो ज़्यादातर लोग जो है वो डीटीएच यूज करते हैं और उनका TV पुराना भी हो सकता है या नया TV भी हो सकता है। वो जगह में अगर वो 5.1 सराउंडिंग साउंड का एक Home Theater लेते हैं तो वो कैसे कनेक्ट करेंगे। और सेकंड जो कैटेगरी रहता है या जो सेकंड यूजर रहते हैं वो रहते हैं Amazon Fire TV stick use करने वाले या मी TV स्टिक या कोई भी एंड्रॉइड TV बॉक्स। तो वो रह गया सेकंड जो कैटेगरी है। एंड थर्ड जो रहते हैं वो मैक्सिमम लोग स्मार्ट TV यूज करते हैं या एंड्रॉइड ओएस TV यूज करते हैं। तो ये तीन कैटेगरी का जो है TV व्यूअर्स रहते हैं इंडिया में। तो मैं स्टेप वाइज सभी कवर करने वाला हूं। तो पहले शुरू करते हैं डीटीएच से। जैसे मेरे पास अभी एक सेट टॉप बॉक्स है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो जब भी आपको 5.1 सराउंडिंग साउंड का इफेक्ट चाहिए तो वो जगह में आप जो डीटीएच यूज कर रहे हैं वो हाई डेफिनेशन वाला डीटीएच यूज कीजिए, क्योंकि हाई डेफिनेशन जो डीटीएच रहता है उसमें 5.1 सराउंडिंग साउंड आपको मिल पाता है या डॉल्बी टेक्नोलॉजी वगैरह मिल पाता है। जैसे इसका बैक साइड में आपको दिखाता हूँ, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जगह में एक ऑप्टिकल पोर्ट दिया गया है। यहाँ पे HDMI पोर्ट है जो कि video कनेक्शन के लिए है और यहाँ पे एक ऑप्टिकल पोर्ट दिया गया है। तो अगर आपका डीटीएच में ऐसे ऑप्टिकल पोर्ट है तो डायरेक्ट इसको आप आपका Home Theater में लगा सकते हैं और जो भी कंटेंट 5.1 सपोर्ट करता है सराउंडिंग साउंड, उसका कंटेंट में आप 5.1 सराउंडिंग का मजा ले सकते हैं। अगर आप एक पुराना डीटीएच यूज कर रहे हैं जो कि स्टैंडर्ड डेफिनेशन का है तो वो जगह में 5.1 सराउंडिंग साउंड के लिए आपको आपका डीटीएच जो है अपग्रेड करना पड़ेगा, क्योंकि स्टैंडर्ड डेफिनेशन का जो डीटीएच रहता है वो ओनली स्टेरियो सपोर्ट करता है, मींस लेफ्ट एंड राइट। अगर आप हाई डेफिनेशन लेते हैं तब जाके आपको 5.1 सराउंडिंग साउंड का इफेक्ट मिलता है या डॉल्बी डिजिटल टेक्नोलॉजी वगैरह मिल जाता है। तो नेक्स्ट पॉइंट हम बात करते हैं Amazon Fire TV stick user, Mi TV stick user या कोई भी एंड्रॉइड TV बॉक्स यूजर। जैसे यहाँ पे मैं एक Amazon Fire TV stick या TV में कनेक्ट कर दिया हूँ, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे कनेक्ट हो जाने के बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे एप्लीकेशन जो आप इंस्टॉल किए हैं यहाँ पे शो करता है। तो कोई भी एप्लीकेशन के अंदर आप जा सकते हैं, अगर वो 5.1 सराउंडिंग साउंड सपोर्ट करता है तो ही जाके आपको 5.1 सराउंडिंग साउंड का मजा मिलेगा आपका Home Theater में। तो सेम टू सेम है, अगर आप एंड्रॉइड ओएस TV यूज कर रहे हैं या स्मार्ट TV ओएस यूज कर रहे हैं तो उसके अंदर भी सेम टू सेम आपको एप्लीकेशन मिल जाएगा। एप्लीकेशन के अंदर आप जाते हैं तो वहां पे कोई भी कंटेंट अगर 5.1 सपोर्ट करता है तो उसको आप प्ले कर सकते हैं और उसका साउंड जो है आपका Home Theater में सुन सकते हैं। तो ये हो गया फर्स्ट स्टेप। अभी हम सेकंड स्टेप में जाते हैं। जैसे मैं पहले आपको बता दिया, डीटीएच से अगर आप Home Theater को कनेक्ट करते हैं तो वो जगह में डीटीएच का ऑप्टिकल पोर्ट से अगर आप डायरेक्ट Home Theater को कनेक्ट कर देते हैं तो वो जगह में आपको कोई भी सेटिंग का जरूरत नहीं है। बट अगर आप यहाँ पे Amazon Fire TV stick use कर रहे हैं या स्मार्ट ओएस TV या एंड्रॉइड TV वगैरह आप यूज कर रहे हैं तो वो जगह में एप्लीकेशन के अंदर आपको जाके कोई भी कंटेंट प्ले करना पड़ेगा और वो अगर 5.1 सराउंडिंग साउंड सपोर्ट करता है तब जाके आपको 5.1 सराउंडिंग साउंड मिलेगा। बट उसके लिए भी आपको थोड़ा बहुत सेटिंग करना पड़ेगा। जैसे कि TV का अगर सेटिंग आप ठीक से नहीं करेंगे तो भी आपको 5.1 सराउंडिंग साउंड का इफेक्ट नहीं मिल पाएगा। अगर कभी कभार आप सेटिंग में गड़बड़ कर दिए तो आपका दो चैनल जो है बंद हो जाएगा, ओनली तीन चैनल चलेगा। तो सेटिंग के लिए मैं पहले आपको Amazon Fire TV stick का बताता हूँ। जैसे कि यहाँ पे हम अगर इसका सेटिंग में जाते हैं तो सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे डिस्प्ले एंड साउंड में जाना है। तो यहाँ पे ज्यादा कुछ कॉम्प्लिकेशन सेटिंग नहीं रहता है Amazon Fire TV stick या Mi TV stick में। तो यहाँ पे आपको ऑडियो में जाना है, सिंपल ऑडियो में जाएंगे तो यहाँ पे एक आता है Surround Sound, तो इसको आपको बेस्ट अवेलेबल रखना है। यहाँ पे आपको ना के स्टेरियो रखना है, ना के ऑलवेज डॉल्बी डिजिटल प्लस या डॉल्बी डिजिटल में रखना नहीं है। वो क्यों नहीं रखना है video का लास्ट में मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे सिंपल आपको ऑलवेज अवेलेबल करना है। तो यहाँ पे मैं आ गया एंड्रॉइड TV में, तो यहाँ पे मैं इसका सेटिंग में जाता हूँ। जैसे कि यहाँ पे ये TV का पर्टिकुलर यहाँ पे जो ऑडियो सेटिंग है या साउंड सेटिंग है तो यहाँ पे है। तो ये जो साउंड सेटिंग है आपका TV में आपको कोई भी सेटिंग के अंदर मिल जाएगा, आपको बस साउंड का जो सेटिंग है वो ढूंढना है। तो यहाँ पे ये TV में पर्टिकुलर यहाँ पे spdif type है। जैसे कि ये मैं अभी इसको opticalcable में ही कनेक्ट किया हूँ Home Theater में, तो इसलिए यहाँ पे spdif type आ रहा है। अगर आप hdmiarc में कनेक्ट करेंगे तो यहाँ पे सेटिंग कुछ अलग आएगा। तो यहाँ पे जो spdif type है ये मैक्सिमम TV में ये जो सेटिंग है ये रहता है ऑडियो आउट। तो आप भी आपका TV में चेक कर सकते हैं। इसके अंदर अगर आप जाते हैं तो आपको इतना कुछ मिलेगा। जैसे कि मैं पहले आपको बता देता हूँ, पहला जो है ऑफ है, सेकंड ऑटो है, थर्ड है डॉल्बी डिजिटल, फोर्थ है पीसीएम एंड फिफ्थ जो है पास थ्रू है। तो यहाँ पे आपको इतना सारा सेटिंग मिल जाएगा। आप आपका TV में भी सर्च कीजिए ये सेटिंग कहाँ पे है। जैसे कि मैं आपको बताया मैक्सिमम TV में ऑडियो आउट में ये रहता है। जैसे ये TV में जो भी कनेक्शन हम किए हैं उसका टाइप लिख के सेटिंग में आ रहा है, तो आपको ढूंढना है आपका TV में वो सेटिंग कहाँ पे है। तो यहाँ पे आपको हमेशा ऑटो में रखना है, ना कि यहाँ पे डॉल्बी डिजिटल में रखना है, ना कि पीसीएम में रखना है, आपको ऑटो में रखना है। अगर आपका TV में आपको ऑटो नहीं मिल रहा है तो पीसीएम जो है वो डेफिनेटली मिलेगा आपको। तो पीसीएम में आपको सेट करना है या ऑटो में सेट करना है, ये दो ऑप्शन से आप एक ऑप्शन चूज कीजिए। ज्यादातर TV में ऑटो रहता है तो आप ऑटो सिलेक्ट कीजिए, अगर ऑटो नहीं है पीसीएम ओनली है तो पीसीएम आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर कोई भी Dolby digital, Dolby digital plus है तो उसको आप चूज मत कीजिए। और इसका भी क्यों चूज नहीं करना है वो भी video के लास्ट में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे आप ऑटो में सेटिंग कर दीजिए। तो उसके बाद आपको मेन ध्यान देना है कि कौन सा कंटेंट 5.1 सराउंडिंग साउंड सपोर्ट करता है। जैसे कि हर एक कंटेंट में आपको 5.1 सराउंडिंग साउंड नहीं मिलेगा। अगर आपके पास 5.1 सराउंडिंग साउंड का कोई भी Home Theater है और जो कंटेंट आप वॉच कर रहे हैं वो कंटेंट अगर 5.1 का नहीं है तो आपका पाँच स्पीकर तो चालू रहेगा, बट जो इफेक्ट रहता है 5.1 का वो आपको नहीं मिल पाएगा। जैसे आप थिएटर वगैरह में जाते हैं, कभी कभार कुछ सीन आता है, कुछ लेफ्ट से राइट जाता है या राइट से लेफ्ट जाता है, तो जो जगह में आप बैठ के देख रहे हैं वो जगह में आपको पता चलता है कि साउंड जो है ऐसे गया या रिवर्स आया। तो वो जगह में 5.1 सराउंडिंग साउंड या 7.1 सराउंडिंग साउंड का इफेक्ट आपको रियली पता चलता है। बट अगर वो जो कंटेंट आप वॉच कर रहे हैं उसमें 5.1 चैनल का साउंड ही नहीं है तो वो जगह में आपका वो इफेक्ट नहीं मिल पाएगा। साउंड सुनाई देगा बट वो जो 5.1 रियल जो इफेक्ट है वो आपको सुनाई नहीं देगा। तो यहाँ पे मैं कुछ कंटेंट आपको प्ले करके दिखाऊंगा। तो जो कंटेंट का साउंड है आप भले ही उसका इफेक्ट जो है वो ठीक से सुन नहीं पाएंगे, क्योंकि ये जो video मैं बनाया हूँ इसका जो ऑडियो है ये स्टेरियो में है, मीन्स लेफ्ट एंड राइट है। तो यहाँ पे आपको 5.1 का इफेक्ट जो है पता नहीं चलेगा। बट सेम कंटेंट अगर आप आपका Home Theater में टेस्ट करेंगे तो आपको डेफिनेटली पता चलेगा कि रियल जो 5.1 का इफेक्ट होता है वो कैसे होता है। तो जब भी आप कोई भी कंटेंट वॉच कर रहे हैं जो कि 5.1 चैनल का है और आपका Home Theater में आप उसका आवाज़ सुन रहे हैं, तो आपका जो Home Theater है उसको प्रॉपरली प्लेसमेंट कीजिए। जैसे कि उसका जो रियर स्पीकर है रियर में रखिए और जो फ्रंट का स्पीकर है फ्रंट में रखिए, तब जाके आपको इफेक्ट जो है थिएटर जैसे लगेगा। तो यहाँ पे जैसे आप सुने अभी ये कुछ सीन चल रहा था और बैकएंड से कुछ आवाज आया, तो वो जगह में आप जो आवाज है वो रियर का स्पीकर में आ रहा है। जैसे यहाँ पे रियर का जो स्पीकर है मैं यहाँ पे रखा हूँ, बट वो जो साउंड आ रहा है वो रियर का स्पीकर में आ रहा है, ना कि फ्रंट स्पीकर में आ रहा है। तो इफेक्ट कैसे होता है, जैसे कि अगर आप आपका चारों तरफ में स्पीकर रखे हैं तो उसका इफेक्ट आपको प्रॉपरली पता चलता है। जैसे ये एक सीन है तो यहाँ पे जो कुछ साउंड आता है वो कुछ आगे से आता है, जैसे कि थ्री चैनल वाला जो है वो आगे से आता है और जो पीछे से आता है वो रियर स्पीकर में आता है।
तो अभी ये जो नॉक वाला आवाज़ है ये रियर स्पीकर में आ रहा है।
का है बे? बाला कैसा घटिया।
जैसे कि ये क्लिप था, जैसे यहाँ पे अभी जो सीन था, जैसे सेंटर से लेके पूरा बैक साइड तक साउंड जो है वो इफेक्ट आता है। तो अगर ये सेम क्लिप आप आपका 5.1 Home Theater में सुनेंगे तो आपको रियल जो है इफेक्ट जो है पता चलेगा। तो अभी हम हमारा नेक्स्ट पॉइंट में जाते हैं। जैसे कि मैं अभी आपको सेटिंग बता दिया, तो नेक्स्ट जो पॉइंट रहता है वो रहता है कनेक्शन। तो ऑलरेडी मैं कनेक्शन के ऊपर एक video बनाया था जिसमें बताया था आप आपका Home Theater या साउंड बार को कैसे कनेक्ट करेंगे आपका TV के साथ। तो ये कनेक्शन का video आप डेफिनेटली देखिए, तब जाके आपको डिटेल समझ में आएगा। ये video का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या स्क्रीन का आई बटन में भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं शॉर्टली आपको बता देता हूँ, जब आप आपका 5.1 Surround sound का Home Theater को आप आपका TV में कनेक्ट करेंगे तो पहला प्रीफरेंस जो है वो HDMI ARC रखिए, सेकंड जो है ऑप्टिकल रखिए। जैसे कि अगर आप कोई भी Amazon Fire TV stick use कर रहे हैं या कोई भी DTH use कर रहे हैं तो वो जगह में आपका HDMI ARC जो है काम नहीं करेगा। वो जगह में आप ऑप्टिकल पोर्ट यूज कीजिए आपका कनेक्शन के लिए। अगर ये दोनों पोर्ट नहीं है तो आप ब्लूटूथ भी यूज कर सकते हैं, बट ब्लूटूथ के आगे और भी दो कनेक्शन है, जैसे ऑडियो आउट है, ऑक्सिलरी है, बट ये दो जो कनेक्शन है ये एनालॉग है, तो वहां पे आपको 5.1 Surround sound का इफेक्ट इतना अच्छा नहीं मिलेगा। तो ज्यादा से ज्यादा आप ट्राई कीजिए HDMI ARC optical port, अगर नहीं है तो ब्लूटूथ आप यूज कर सकते हैं। तो ये रह गया कनेक्शन का। तो अभी मैं आपको बताने वाला हूं कि मैं क्यों मना कर रहा था सेटिंग में डॉल्बी डिजिटल या डॉल्बी डिजिटल प्लस को सेट करने के लिए, क्योंकि यहाँ पे हम कोई भी कंटेंट अगर देखते हैं वो कंटेंट अगर 5.1 Surround sound का नहीं है तो आपका पांचों स्पीकर तो चलेगा, बट जो इफेक्ट रहता है, जैसे मैं आपको एक दो क्लिप दिखाया लेफ्ट टू राइट हुआ या आगे पीछे का जो इफेक्ट रहता है 5.1 का, वो आपको नहीं मिल पाएगा। तो कुछ एप्लीकेशन रहता है जिसमें आपको हिंट्स मिल जाता है कि ये 5.1 Surround sound का video है या नहीं। जैसे मैं यहाँ पे आपको अमेजन प्राइम में दिखाता हूँ, तो यहाँ पे the Meg एक मूवी है, यहाँ पे आप देख सकते हैं 5.1 लिखा गया है, मीन्स इसमें जो साउंड है ये 5.1 सराउंडिंग इफेक्ट का है। तो ऐसे आप कोई भी कंटेंट में देख सकते हैं, जैसे इसमें भी है, आपको इसमें भी मिल जाता है। तो कोई कोई पुराना कंटेंट अगर आप देखेंगे तो उसमें आपको इफेक्ट नहीं मिलता है। तो यहाँ पे ये video आप देख सकते हैं, इसमें 5.1 शो नहीं कर रहा है क्योंकि ये पुराना मूवी है, इसीलिए यहाँ पे 5.1 जो है शो नहीं कर रहा है। अगर आप नेटफ्लिक्स में चेक करते हैं तो वहाँ पे भी video के नीचे आपको हिंट्स मिल जाता है, या डिज्नी हॉटस्टार अगर आप ओपन करते हैं तो उसका कंटेंट के नीचे भी आपको हिंट्स मिल जाता है। तो यहाँ पे अगर हम डॉल्बी डिजिटल या डॉल्बी डिजिटल प्लस में सेट कर देते हैं और हम कोई भी कंटेंट देखते हैं, अगर वो कंटेंट डॉल्बी डिजिटल सपोर्ट नहीं करता है तो कुछ कुछ केस में आपका Home Theater में ओनली थ्री चैनल ही चलेगा और कोई कोई जगह में Home Theater में आवाज़ ही नहीं आएगा। तो इसीलिए अगर आप ऑटो सेट करते हैं तो ऑटो सेट करते हैं तो वो जगह में अगर आपका कंटेंट जो है वो डॉल्बी डिजिटल हो या ना हो, या आपका कोई भी कंटेंट है तो उसको वो ऑटोमेटिक एडजस्ट कर देता है और आपको अच्छा क्वालिटी का साउंड डिलीवर करता है। तो हमेशा इसीलिए आपको ऑटो में रखना है। ऑटो में रखने से अगर वो video डॉल्बी डिजिटल है, डॉल्बी डिजिटल प्लस है या डॉल्बी एटमॉस का है तो भी आपको उसका अच्छा इफेक्ट मिलेगा। अगर वो 2.1 का है या 5.1 का है तो भी आपको कोई भी सेटिंग चेंज करने का जरूरत नहीं, वो ऑटोमेटिक सेट कर देता है। अगर उसमें स्टेरियो साउंड है तो ओनली आपको स्टेरियो इफेक्ट मिलेगा, अगर वो 5.1 है तो आपको 5.1 का मिलेगा। अगर आप ऑटो से चेंज कर देते हैं डॉल्बी डिजिटल या डॉल्बी डिजिटल प्लस तो वो जगह में फिर से आपको सेटिंग जो है चेंज करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं लास्ट में आपको एक ही बात बताना चाहता हूँ, अगर आप कोई भी 5.1 सराउंडिंग साउंड का इफेक्ट मजा लेना चाहते हैं तो पहले चेक कीजिए वो कंटेंट जो है वो 5.1 सराउंडिंग साउंड के साथ है या नहीं। उसके बाद सेकंड जो है आपको सेटिंग में चेक करना पड़ेगा। सेटिंग जैसे मैं आपको बताया सेटिंग ऑटो में हमेशा रखना है। एंड थर्ड जो है कनेक्शन, तो कनेक्शन के लिए मैं स्पेशल video बनाया था, वो देखने के बाद आपको कनेक्शन में कोई भी इशू नहीं आएगा। अगर आपको आपका Home Theater टू आपका TV कनेक्शन में कोई भी दिक्कत आता है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं डेफिनेटली आपका हेल्प करूंगा। तो आशा करता हूँ ये video आपके लिए काफी हेल्पफुल रहा होगा। अगर ये video आपको अच्छा लगा लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। अभी आप हमको इंस्टाग्राम एंड ट्विटर में फॉलो कर सकते हैं और हमारा फेसबुक का पेज जो है उसको लाइक भी कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब का चैनल subscribe नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि इस टाइप का video मैं रोज लेके आता हूँ। तब तक हमारा चैनल देखते रहिए sahootechnoguide। आपका दिन शुभ हो।